अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई रेसिपी बनाने जा रही हूँ दोस्तों, नहीं डोसा और दाल सूप। आप इसे एक बार ट्राई करूँ, ज़रूर करें दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, आप घर में एक बार ट्राई करें। बाहर का तो बहुत ही हम लोग खाते हैं। देखिए मैंने सबसे पहले एक रात पहले ही चावल, ये मैंने उड़ीद दाल और हाँ मैंने इसमें चना दाल, ये तीनों को, चना दाल की मात्रा थोड़ा कम है, ठीक है, तीनों को मैंने अच्छी तरीके से चना दाल को फुला लिया है। रात को ही मैंने इसमें हाँ थोड़ा सा जीरा और उसे सोक कर दे, इसे ओवरनाइट सोक कर और सुबह उठने के साथ पहले यही काम करें, इसको पीस ले, दूसरा और कोई काम करने की जरूरत नहीं, पहले इसे पीस के, क्योंकि इसे फर्मेंट होना जरूरी है। मैंने इसे सिर्फ पीसा है, इसमें नमक बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। पीस के मैंने इसे फ्रिज में रख दिया और तकरीबन पाँच छः घंटे के बाद मैंने इसे बनाना शुरू किया, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने देखिए आलू उबाल लिए है, आलू को मैंने उबाल छील कर उबाल लिया है। यही तो जान होती है डोसे की। अब मैं इसे प्रेशर कुक कर रही हूँ। आलू को उबाल लेने के बाद, और जिस तरह आलू हम नॉर्मल जिस तरह आलू को चोखा बनाते हैं उसी तरह बना, आलू को अच्छी तरह से मैश कर ले, पूरा मैश नहीं करना है, थोड़ा सा कड़ा रहने दे। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, मैंने सरसों का तेल का यूज़ किया दोस्तों, आप भी सरसों का तेल का यूज़ करें, सरसों का तेल बहुत ही अच्छा होता है, बहुत टेस्टी बनता है सरसों के तेल में। और ये सब जितनी ज़्यादा जितनी चीज़ें हैं ये सब सरसों के तेल में ही ज़्यादा अच्छी लगती है। देखिए मैंने सरसों डाला यहाँ पर, सरसों तेल के बाद सरसों डाला, उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा हींग डाला, कड़ी पत्ता डाला, प्याज डाला और टमाटर। इसको मैंने अच्छी तरीके से सोटे कर ली है। देखिए तो आज एकदम तेज़ होनी चाहिए दोस्तों। इसे अच्छी तरीके से सोटे करने के बाद जब मस्त थोड़ा पक चुका होगा तो अब हम बनाएंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, और एकदम थोड़ी सी मैंने धनिया पाउडर डाला है, ज़्यादा नहीं डाला, ज़्यादा एकदम थोड़ा सा। और लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने इसमें डाला है एक चम्मच। अब इसे मैंने पानी का यूज़ नहीं किया, अब इसे अच्छी तरह से भून लें। भूनने के बाद आप देखिए जो आलू है दोस्तों उसे डाल दें। और हाँ यहाँ पर मैं भूल गई, मुझे बादाम भी डालना था दोस्तों, बादाम बहुत ही मज़े का लगता है इसमें खाने में, तो आप पास है तो आप बादाम डाल दीजिए, ठीक है। और हाँ मैंने थोड़ा हल्दी भी डाला है क्योंकि इसमें आलू का कलर पीला होता है, इसलिए मैंने हल्दी को डाला है। आप तीखा अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब देखिए जब वो अच्छी तरीके से भून जाए तो आप उसमें नींबू डाल दें। नींबू का जूस तकरीबन एक चम्मच मैंने डाला है, ठीक है। अच्छी तरीके से मैश कर ले, मैश ये तैयार है हमारा, ठीक है। अब आते हैं दाल सूप पर। देखिए, और हाँ मैं तो भूल ही गई, इसमें थोड़ा सा ऊपर से चाट मसाला ज़रूर डाले दोस्तों। और हाँ जब ये ठंडा हो जाएगा तब इसमें नमक डालना है, उसके बाद नमक डालना है। मैंने पहले नमक नहीं डाला है, ठीक है। उसके बाद मैंने कटे हुए प्याज ऊपर से डाल दिए हैं। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ। सबसे पहले कुकर में मैं मसूर दाल डाल रही हूँ दोस्तों। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक मुट्ठी चना दाल। ज़्यादा चना दाल का यूज़ नहीं करना है, सब दाल बराबर ही रखना है। और थोड़े से मैंने अरहर दाल रखे हैं, ठीक है। सबका बराबर मात्रा, बस चना दाल थोड़ा कम है, ठीक है। और हरी मिर्ची अपने तीखा अपने हिसाब से रखे, लहसुन का पेस्ट और टमाटर को मैंने कद्दूकस कर लिया अच्छी तरीके से, ठीक है। आप चाहे तो मिक्सचर में भी इसे कर लेते हैं और इसे कोहड़ा कहते हैं। कोहड़ा बहुत लोग इसे मीठा कद्दू भी कहते हैं दोस्तों, लेकिन हम लोग इसे कोहड़ा ही कहते हैं। बहुत लोगों को मैंने देखा इसे मीठा कद्दू कहते हैं। तो आप वो डालें और हाँ नमक डालें थोड़ा सा, ठीक है। और अब इसे अच्छी तरीके से प्रेशर कुक करना है। मैं तो भूल ही गई इसमें सूखे मसाले ही मुझे डालना है। मैंने सिर्फ़ इसमें हल्दी डाला है और पानी डाल दिया है दोस्तों। पानी अब अपने हिसाब से रखें, ठीक है। अब इसे तीन सीटी आने दें और इसे प्रेशर कुक करने दें। तीन सीटी के बाद आप देखिए अपना अच्छे तरीके से भाप निकल चुका है। ये कुछ इस तरीके का है दोस्तों, ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। डोसे के साथ एक बार ट्राई ज़रूर करें। इसे हम लोग क्या दाल सूप बोलते हैं, ठीक है। अब उसके के बाद क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना, बस दाल घोटनी होता है उससे हल्का हल्का मैश कर ले। अगर आप पास दाल घोटनी नहीं है तो वो चम्मच होता है, आपको चम्मच से इसका पीछे का सिरा एकदम प्लेन हो, उस चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैश नहीं करना, हल्का हल्का अच्छे तरीके से मैश कर ले, ठीक है। आप देखिए थोड़ा थोड़ा मैं सबको मैश कर दे रही हूँ ताकि एक सूप की शक्ल में आ जाए जब हमसे खाए तो, ठीक है। देखिए अब मैं पानी डाल रही हूँ। दाल में कभी भी कच्चा पानी नहीं डालना चाहिए, मैं पानी थोड़ा गर्म करके ही डाल रही हूँ। ये पूरी तरीके से तैयार है, आप इस खाइए दोस्तों, इतना ही मज़े का ये बनता है, ठीक है। अब मैं इसमें डाली थोड़ा सा चाट मसाला, ठीक है, और अमचूर पाउडर, ठीक है। मैंने चाट मसाला भी डाला है इसमें और अमचूर पाउडर भी डाला है, ठीक है। अमचूर पाउडर का बहुत ही ज़रूरत पड़ता है। और हाँ, मैंने एक चम्मच नींबू का रस भी डाला है। और अब इसमें हरी मिर्ची डाल दें और तैयार है हमारा दाल सूप, ठीक है। अब आप अपने हिसाब से कड़ी पत्ता अगर आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ कड़ी पत्ता डाल दिया है दोस्तों, देखिए। और अब आते हैं डोसे पे। डोसे मेरा फर्मेंट हो गया होगा अच्छी तरीके से छः से सात घंटे में। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से फेंट ले ताकि नमक हमारा अच्छी तरीके से मिल चुका होगा। और कोई भी तवा ले ले दोस्तों, लोहे का तवा ले ले, नॉन स्टिक पैन ले। देखिए मैंने लोहे का तवा नॉर्मल जो घर में जिसमें रोटी बनाते नॉर्मल लोहे का तवा लिया। तवा गर्म हो जाए तो उसमें थोड़ा सा पानी डाले और पानी डालने के बाद उसे तुरंत ही पोंछ दे, ठीक है। अब इसमें सरसों का तेल डालें देखिए मैंने कितना सा सरसों का तेल लिया, ज़्यादा नहीं डाला। फिर एक बार पानी डाले ये आँच को बराबर, ज़्यादा तेज आँच में भी में जल जाता है दोस्तों। इस तरीके से आँच एकदम नॉर्मल आ जाती है, ठीक है। और इस तरीके से आप बनाएं, आप एक बार ट्राई करें, बहुत ही आसान है दोस्तों। देखिए अब देखिए आस्ते आस्ते वो सब तरफ से पक रहा है दोस्तों। और ये अपना जो आलू था डोसे के अंदर की जान, उसे भी इसमें <laughs> डाल रहे हैं दोस्तों। डालने के बाद ऊपर से जितना प्याज आप खाते हैं, बहुत कुछ इसमें सब्जी भी डालते हैं, गाजर डालते हैं, शिमला मिर्च डालते हैं। मैंने सिर्फ इसमें प्याज डाला है और थोड़ा सा चाट मसाला डाला है दोस्तों। और इस तरीके से तैयार है हमारा डोसा। और देखिए मिलते हैं अगली रेसिपी में दोस्तों। तब तक के लिए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिए दोस्तों। बहुत ही आसान तरीका है और सबको पसंद आता है। आप चाहे तो इसे घर में ही बना सकते हैं दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली रेसिपी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।